दो बिताने की जंगल की सेर कितना अजीब सा डॉगी है इसकी शकले किसी से मिलती है लगता है तुम बोल हो गए हो अरे ये क्या ये डॉगी तो बोल चकता है मुझे ये बताओ तुम इतने बोल की हो रहे हो आखिर ऐसी क्या बात हो गई है बताओ तो सही तुम्हें से क्या तुम जाओ तो मैं गैस कर सकता हूँ कि तुम क्या सोच रहे हो मैं कुछ भी सोच रहा हूँ एक डॉगी को से क्या मैं सुबह जल्दी उच जाता तो ताइम से स्कूल पहुट जाता है ना और फिर मैं सब के साथ हाइकिंग के लिए भी जा सकता अब चुबभी करो मैं जान बूच कर हाइकिंग पर नहीं गया था ये बताओ हाइकिंग में रखा ही क्या है बस पहाड होते है पहाडों में इतना खास क्या है बस इतना ही परक है कि जमीन धोड़ी उपर नीचे होती है बस वहाँ का नजारा अलग और सुन्दर होता है और हम वहाँ मिलकर गाने गा सकते है और वहाँ पर पिक्निक कर सकते है और टेस्टी खाना खा सकते है और गेम्स खेल सकते हैं और मान मज़ा कर सकते हैं मुझे पता था तो फिर अब चले जाओ तुम कैसी बाते कर रहे हो हम वहाँ पर वक्त पर नहीं पहुच पाएंगे तो ये तुम थे डोरे मान सही कहा मैं Fusion Glue का इस्तमाल करके डॅगी बन गया था क्या Fusion Glue? इसकी मतब से तुम कोई भी चीज बन सकते हो और इसकी हर खूबी का इस्तमाल कर सकते हो अगर तुम हो उससे अलग हो नहों तो तुम इस Explosive Spray का इस्तमाल करो बैकिन इनिस सचीजों से हाइकिंग का बहुत जाएंगे अच्छा, अब समझा कि तुम क्या करना चाहते हो मैं ये फ्यूजिन ग्लू लगाऊंगा और ये तो कमाल है तो फिर चलो चले, गुटुगू इस तरह उन्मे में कितना मजा रहा है मुझे तो अभी से पाहाड दिख रहे है लगता है हम बहुत पास है वो इसलिए क्योंकि हम सीधा उड़का जा रहे है गुटुगू देखो पूरहे सब चलो हम दोनों उनसे आगे बढ़ जाते है छीक है एक्स्क्लूजिस पे शुक्रिया, तुम दोनों वापस ध्यान से जाना यहाँ कितना मजा आ रहा है ना मुझे अफसोस है नोबिता ने यहाँ एका मौका खो दिया बेचारा नोबिता तुम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं? अरे यह क्या? तुम दोनों यहाँ कब आए? हम तुम से पहले ही घर से निकल गए थे दोस्ता हम यहाँ कब से तुम्हारा इंतिसार कर रहे हैं? क्या कहा तुमने डोरे मौन? ऐसा कहने वाले तुम कौन होते हो? अरे अब तुम दोनों बस भी करो देखो नोबिता आ गया है चलो अब साथ में मिलकर हाइकिंग करते हैं चलो भी जड़ी चलते हैं मैं तो बहुत ठक गया अभी तो हमें चलते हुए सर्ट दस मिनट हुए है नोबिता तुम भी ना हेई वो देखो पहार की चोटी हुरे लगता है हम पहुँच गए चलो रेस लगाते हैं मैं यह जीतूंगी मेरे रुक जाओ बहुत अच्छे जीतूंगा तब ही मैं यहाँ पर नहीं आना चाहता था घर पर रहके आराम करना चाहता था ऐसा क्यों बोल रहे हैं उनोबिता हाँ हाँ एक खरगोश मैं जीत गया सबसे आगे अरे यह क्या अरे नहीं ममा अरे इसे क्या हो गया जल्दी चलो वरना हम तुमें छोड़ जाएंगे सुनो मेरी बात सुनो हाँ यह क्या तुम सब कितनी धीरे धीरे आ रहे हो नोबिता सुनो तुम यहां इतनी जल्दी कैसे पहुँचे सही कहा सुनियोने तुमने जरूर कुछ किया है तुम धुमने मिका तुमने यिद़ तुमने यामेट यह सुन है मुमने यह यह चाहिए, तुम किते फ़नी लग रहे हो देखो ये कितना सुन्दर है देखो मुझे अरे क्या बात है चलो एक काम करते हैं क्यों ना हम सब मिलकर अलग-अलग रूप बनाए इस तरफ दोस्तों कितना बजा रहा है ना दोस्तों मुझे सच में ऐसा लग रहा है जैसे मैं सच मुझ की मचली हूँ लेकिन नोबिता कहा लिया मेरे लिए रुको ये क्या किया नोबिता कच्छुआ बन गए तुम तो बहुत अच्छे लग रहे हो नोबिता क्या मैं कुछ और नहीं बन सकता मैं बसे कच्छुआ करने में ही काम्याब रहा इन सब बातों को भूल जाओ चलो हम तेरते हैं ठीक है क्या तुम सबको नहीं लगता अब हमें घर चलना चाहिए हाँ लगता तो है मुझे अब भूख लग रही है चलो वक्त है एक्स्क्लूजिव स्प्रे का एक्स्क्लूजिव स्प्रे तो पानी में खो गई उसके बिना हम मचली बनकर ही रह जाएंगे दोस्तों क्या क्या कहा तुमने अब अरे नहीं मुझे तो वो स्प्रे कहीं नजर नहीं आ रहा इतनी बड़ी जगा में हम उसे नहीं ढून पाएंगे हम लोग वैसे भी बहुत दूर आ गए हैं ना जाने कहां होगा वो वाओ ये मुझेदार लगता है क्या हूँ अजियान वो छोटा सा केजवा है क्या कर रहे हो तुम मैं जानता हूँ इस बात को सुनियो लेकिन मैं नहीं रुप पा रहा हूँ तो पर काभू रखने की कोशिश करो उससे मत करो जियान लगता है बहुत बड़ी पच्छी बसी है यह सब यह पर क्या हो रहा है इसे क्यों की उच रहे हो नहीं रहा क्या हूँ इसे किसे बितरा रोखना होगा अफ्रीधार मैं सब्रीक कर दूगा मैं खुद जाकर उन्हें बात दिलकर आता हूँ कि हमारी मदद करें तुम ऐसा नहीं कर सकते नोबिता जहरा सुनिये तो यह क्या इन्हें क्या हुआ बचाओ यह क्या है तुमने कमार है दिया नोबिता तुम्हारा बहुत शुक्रिया नोबिता अगर थोड़ी भी और देर हो जाती तो मैं फ्राइड फिश बन गया होता हाँ वो स्प्रे कहां गया हाँ उसके बिना हम ऐसे ही रह जाएंगे चलो उसे ढूने मैंने उसे पानी में बहता हुआ देखा तुम लोग जल्दी में देख नहीं पाए थे यही है न वो स्प्रे जिसे तुम ढून रहे थे तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया नोबिता मैं पूरी जिंदगी मचली बनकर नहीं रहना चाहती थी चलो जल्दी अरे बस शुक्र है हम यहाँ सही सलामत पहुँच गए जल्दी करो दोस्तों हाँ हमें जल्दी करनी पड़ेगी हाँ क्या तुम्हारे पास पैसे है टोरे मौन इतनी जल्दबाजी में हम हम पैसे लाना तो भूल ही गए मेरे पास तो बस एक ही टिकट के पैसे है अब हम क्या करेंगे सोचता हूँ क्या करना चाहिए शिजुका नोबिता डोरे मौन जल्दी करो जल्दी आओ हमारे पास पैसे नहीं है क्या तुम दोनों के पास भी नहीं है हमें तुम्हारी मदद चाहिए यह बहुत ही आसान होगा शिजुका यह तो बहुत ही अची बात है शिजुका बस आ गई है आई कितना जीब लग रहा है फिक्र मत करो हम जीब लग रहे हैं लेकित होई तेर की बात है क्या मतलब है तुम्हारा की शक्र जीब लग नहीं है माव कहना पड़ी बहुत ही अचीब है